नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का Jagu Bhaiji defence academy के यूट्यूब चैनल पर। Army ki tyari करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। चलिए दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है। मैथ्स के अंदर अपना टॉपिक चला था समय और दूरी। समय और दूरी के तीन क्लास हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको आर्मी मैथ क्लास नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां पर आपको इस टॉपिक की तीन पुरानी क्लासें मिल जाएंगी। अगर आप मैथ सीखना चाहते हैं तो कोई भी टॉपिक पहली क्लास से आप देखना स्टार्ट करें। अगर आप पहली क्लास से देखते हैं तो 100% आपको समझ में आएगा। और आपको बता दूं कि आप Indian Army के किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप GD, tradesman, technical, nursing assistant, clerk या फिर टीए के लिए तैयारी कर रहे हैं, ये सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो मैथ का कोर्स मैं आपको यहां करवाने वाला हूं उससे आपके Paper में एक question बाहर नहीं आएगा, चाहे आप किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हो। तो चलिए आज का ये सेशन स्टार्ट करते हैं। सेशन हमेशा की तरह बहुत ही शानदार होने वाला है। फटाफट सेशन को लाइक कर दे और क्लास खत्म होने के बाद सेशन को शेयर करना ना भूलें। तो आज के इस सेशन में हम डिस्कशन करने वाले हैं टाइप नंबर चार के question. लास्ट क्लास में हमने टाइप नंबर तीन तक के question खत्म कर लेते, तो आज के इस सेशन में हम डिस्कशन करने वाले हैं टाइप नंबर चार। टाइप नंबर चार में हम क्या डिस्कशन करने वाले हैं कि दो स्थानों के मध्य, कोई भी दो स्थान है उनके मध्य अगर निश्चित दूरी है, एक बार जा रहा है और एक बार आ रहा है, कुल समय लग रहा है, तो आपसे वहां question में क्या पूछा जाता है, दूरी पूछा जाता है। लेकिन question करने से पहले इसका बेसिक डिस्कशन करेंगे। question आपको देखने में थोड़े हार्ड लगेंगे, लेकिन आप देखते ही मेरी गारंटी, आप क्लास के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहना। प्रत्येक question आप टाइप नंबर चार का प्रत्येक question आप टेन सेकंड से पहले पहले करेंगे, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए टाइप नंबर चार में क्या पूछा जाता है कि दो स्थानों के मध्य दूरी निश्चित हो, कि कोई भी दो स्थान है, जैसे मान लिया कि स्थान ए है और यह है बी, यह है बी और यह है ए, इन दोनों के मध्य एक निश्चित दूरी है। कोई व्यक्ति है, मान लीजिए कितने किलोमीटर, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है, कि चालीस किलोमीटर की कोई व्यक्ति स्थान ए से बी की ओर चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से ए पर वापस आता है। टोटल समय लग रहा है, कुल समय कितना लग रहा है, कुल समय आपको दे रखा है कितना, छह घंटे दे रखा है। कितने घंटे दे रखा है, छह घंटे का कुल समय लगता है। आपसे पूछा क्या जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि दूरी क्या है, ए और बी के स्थान के बीच दूरी कितनी है। तो देखिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी दो स्थानों के बीच एक निश्चित, एक नियत, एक कांस्टेंट दूरी हो, तो हमेशा याद रखना कि दो स्थानों के मध्य दूरी निश्चित हो तो समय का अनुपात, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि जो समय का अनुपात है चाल का विलोना, विलोमानुपात होगा, चाल का विलोमानुपात होगा। इसका मतलब क्या है कि जो समय का अनुपात है वो चाल के विलोमानुपात, विलोमानुपात का मतलब उल्टा होगा। अगर मैं आपको ये कहूं, यहां पर अगर मैं आपको ये कहूं कि चाल का अनुपात, कि कोई दो स्थान है उनके बीच जो चाल का अनुपात है वो कितना है, x अनुपात y है। कितना है, x अनुपात y है। तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा। समय का अनुपात क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा, मतलब y अनुपात x होगा। बस आपको यही चीज ध्यान रखना है कि जब भी कोई दो स्थान है, जब भी कोई दो पॉइंट है, उनके बीच दूरी निश्चित है, तो चाल का अनुपात मान लीजिए आपको दे रखा है x अनुपात y, तो समय का अनुपात क्या होगा, y अनुपात x होगा। अगर आपने ये एक चीज समझ ली, अच्छे से दिमाग में सेट कर लिया कि जो समय का अनुपात है वो चाल का उल्टा होगा, चाल के अनुपात का क्या होगा, उल्टा होगा। अगर ये चीज आपको समझ में आ गई तो इस question को आप 10 सेकंड से पहले कर सकते हैं। इस question को हम करने वाले हैं अनुपात से हल। तो देखिए ए से बी की ओर जा रहा है, कितने किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और वापस किस चाल से आता है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है। एक व्यक्ति है किस पॉइंट से, ए से बी तक जाता है 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, बी से ए तक वापस लौटता है किस चाल से, 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। कुल समय कितना लग रहा है, 6 घंटे का कुल समय लग रहा है। आपसे question में क्या पूछा गया है कि ए और बी के बीच की दूरी कितनी है। तो मैं आपसे पूछता हूं कि चाल का अनुपात क्या है। आपसे question में क्या पूछा है, दूरी आपसे पूछा है। मैं आपसे पूछता हूं कि चाल, चाल का अनुपात क्या है। चाल है 40 किलोमीटर से जा रहा है, वापस आ रहा है 20 किलोमीटर से। अगर इसके अनुपात की बात करें तो देखिए काट दिया किसके पहाड़े से, 20 के पहाड़े से काट दिया, 20 दूनी 40 और 20 से कम 20। अब देखिए जो चाल का अनुपात है वो कितना आ गया, दो अनुपात एक। तो अगर मैं बात करूं समय का अनुपात, समय का अनुपात क्या होता है, चाल के अनुपात का उल्टा, मतलब एक अनुपात दो हो जाएगा। आप सोच के देखिए, जब आप 20 की स्पीड से चल रहे हैं तो कोई भी आपको समय लग रहा, मान लीजिए 10 घंटे का समय लगा, आप मान लीजिए 20 की चाल से चल रहे हैं, आपको 10 घंटे का समय लगा। अगर 40 की स्पीड से वही दूरी तय करेंगे तो आधा समय लगेगा, नहीं लगेगा। या आप मान लीजिए कि 40 किलोमीटर की चाल से आप जा रहे हैं, कोई भी स्थान पर आप जा रहे हैं 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, आपको 10 घंटे का समय लग रहा है। अगर आप 20 की चाल से जाएंगे, मतलब पहले स्पीड थी 40, अब 20 से जाएंगे तो दुगुना समय लगेगा, नहीं लगेगा। तो सेम यहां पर अप्लाई कर दिया कि जो चाल का अनुपात दो अनुपात एक है तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, एक अनुपात दो, उल्टा होता है। एक चीज दिमाग में रखना है कि जब भी दो, दो स्थानों के बीच क्या हो, दूरी निश्चित हो, तो चाल का अनुपात समय का उल्टा होगा या समय का अनुपात चाल का उल्टा होगा, यह आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहां पर समय का अनुपात कितना है, एक अनुपात दो है। मैं आपसे पूछूं यहां आपको क्या दे रखा है, कुल समय दे रखा है, तो कुल अनुपात वहां दे रखा है कुल समय छह घंटे, तो कुल अनुपात कितना होगा, किसका, समय का। समय का अनुपात है एक अनुपात दो, तो समय का कुल अनुपात कितना होगा, दो और एक कितने हो गए, तीन। तो क्या मैं रख सकता हूं क्या कि तीन अनुपात का मान कितना होगा, छह घंटे होगा। कितना होगा, छह घंटे होगा। यहां से अगर मैं आपसे पूछूं कि एक अनुपात का मान कितना होगा, तो आप कहोगे सर छह में तीन का भाग लगा दें, कितना आएगा, दो घंटा आएगा। कितना आएगा, दो घंटा। एक अनुपात का मान आ गया दो आ गया, दो घंटा आ गया। अब मैं आपसे पूछूं कि जब वो चाल किससे, चाल उसकी थी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो उसके समय का अनुपात कितना है, एक है, तो चालीस की स्पीड से जाता है तो कितना समय लग रहा है, एक अनुपात का मान दो घंटे का समय लग रहा है। कितने घंटे का, दो घंटे का समय लग रहा है। जब वो बीस की स्पीड से चलता है तो समय का अनुपात कितना है, दो, दो अनुपात का मान कितना होगा, एक अनुपात का मान दो है, तो दो अनुपात का मान कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। कितने घंटे का समय लग रहा है, चार घंटे का समय लग रहा है। टोटल छह घंटे का समय लग रहा था, मतलब दो घंटे यहां और चार घंटे यहां पर। अब देखिए आपसे question में क्या पूछा गया था कि दूरी बताओ, क्या बताओ, दूरी बताओ। दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, चाल गुणा समय होता है। सभी को क्लियर है क्या? बेसिक क्लास में बता चुका हूं कि दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, चाल गुणा समय। अगर वो चालीस की स्पीड से चलता है, चाल क्या, मान लो ये जा रहा है, यहां जाने में कितना समय लगा है, दो घंटे का समय लगा। कितने घंटे का, दो घंटे का समय लगा है। चालीस की स्पीड से जा रहा है तो आपकी चाल क्या है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगर आप चाल चालीस किलोमीटर लेने हैं तो समय कितना लग रहा है, दो घंटे का समय लग रहा है। दो से आपको गुणा करना है तो चालीस दूनी कितने हो गए, अस्सी किलोमीटर के बीच में दूरी है। ए और बी के बीच दूरी कितनी है, अस्सी किलोमीटर। आप इस चाल से भी ले सकते हैं, कुछ बोलने वाले हैं कि इस चाल से भी करके दिखाओ, चलो इससे भी करते हैं कि वो चाल क्या है, चाल है बीस किलोमीटर प्रति घंटा की। समय कितना लग रहा है, जब वो बीस की स्पीड से वापस आ रहा है तो चार घंटे का समय लग रहा है। कितने घंटे का, चार घंटे का समय लग रहा है। तो चाल है बीस, चार से गुणा कर दिया, बीस चौके अस्सी किलोमीटर। क्लियर है क्या? दोनों तरीके से मैंने निकाल के बता दिया कि चालीस किलोमीटर से जा रहा था उस समय दो घंटे का समय, वापस आने में कितना समय, चार घंटे का समय लग रहा। आपको थोड़ा सा देखिए बेसिक समझने में टाइम देना होगा। अगर बेसिक अच्छे से समझ लिया तो प्रत्येक question इस टाइप का प्रत्येक question आप टेन सेकंड में कर सकते हैं। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें, एक बार फिर से एक्सप्लेन करूंगा इस question को। चलिए देखिए, कोई भी दो स्थान है ए और बी, ए से बी ए से बी की ओर कोई व्यक्ति जा रहा है, किस चाल से जा रहा है? 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है। वापस आ रहा है किस चाल से? 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आ रहा है। टोटल समय कितना लग रहा है? 6 घंटे का समय लग रहा है। आपसे question पूछा है कि दूरी बताइए। question क्या पूछा है? दूरी बताइए। हम क्या क्या निकाल सकते हैं, दूरी आपसे पूछा है, लेकिन दो चीजें और भी निकालने वाले हैं। अब देखिए मैंने आपको क्या बताया, एक चीज दिमाग में रखना है कि जब भी दो स्थानों के बीच दूरी निश्चित हो, क्या हो, दूरी निश्चित हो, तो जो समय का अनुपात है वो चाल का क्या होगा, उल्टा होगा। अब चाल हमें दे रखी है कि पहले जब जा रहा है तो चाल कितनी है, 40 किलोमीटर, वापस आ रहा है तो चाल कितनी है, 20 किलोमीटर है। तो 40 और 20 का अनुपात कितना हो जाएगा, 20 के पहाड़े से काट दिया, 20 से कम 20 और 20 दूनी 40, मतलब चाल का अनुपात कितना होगा, दो अनुपात एक। चाल का अनुपात दो अनुपात एक है तो समय का अनुपात इसका उल्टा, इसका उल्टा मतलब पहले 2 था तो ये 2 बाद में चला जाएगा, 1 बाद में था पहले आ गया, मतलब समय का अनुपात कितना आ गया, एक अनुपात दो आ गया। कि जब वो 40 की स्पीड से जा रहा है तो एक अनुपात टाइम लग रहा है, जब वो 20 की स्पीड से वापस आ रहा है तो दो अनुपात समय लग रहा है। क्लियर है सभी को? अब यहां आपको दे रखा है 6 घंटे, क्या दे रखा है, कुल समय दे रखा है, तो समय का कुल अनुपात कितना है, 2 और 1 3 है, 2 और 1 3 अनुपात है। तो रख दिया कि 3 अनुपात, ये समय का अनुपात है, समय का कुल अनुपात कितना है, 3 है, 3 अनुपात का मान कितना होगा, 6 होगा। एक अनुपात का मान कितना होगा, छह बट्टे तीन, कितना आ गया एक अनुपात का मान, एक अनुपात का मान आ गया 2 घंटे, एक अनुपात का मान 2 घंटे आ गया। जब वो 40 की स्पीड से चलता है तो समय कितना लगता है, एक अनुपात के बराबर लगता है। कितना लगता है, एक अनुपात के बराबर। तो एक अनुपात का मान कितना आ गया, 2 घंटे आ गया। और जब वो 20 की स्पीड से चलता है तो 2 अनुपात समय लगता है, तो 2 अनुपात का मान कितना आ जाएगा, 4, क्योंकि एक अनुपात का मान 2 है तो 2 अनुपात का मान कितना हो जाएगा, 4 घंटे। अब देखिए जब वो 40 की स्पीड से चलता है तो जाने में कितना समय लग रहा है, 2 घंटे का समय लग रहा है। जब वो 20 की स्पीड से चलता है तो 4 घंटे का समय लगता है। जब वो 20 की स्पीड से वापस आता है तो 4 घंटे का समय लगता है। अपने को question पूछा था कि दूरी बताओ, क्या पूछा था, दूरी। दूरी का फॉर्मूला होता है चाल गुणा समय। 40 की स्पीड से जा रहा है तो स्पीड क्या हो गई, 40 किलोमीटर प्रति घंटा। प्रति घंटा में तो समय भी किसमें होना चाहिए, घंटे में होना चाहिए। 2 घंटे का समय गुणा 2 कर दिया, 40 दूनी क्या आ गया, 80 आ गया। जल्दी से स्क्रीनशॉट लेने चलते हैं नेक्स्ट question पर। आपको थोड़ा सा टाइम देना होगा ये question में, अगर आप थोड़ा सा टाइम देते हैं तो श्योर आप इसी टाइप के question 10 सेकंड में कर सकते हैं। और आज के इस सेशन में आपको अच्छे से प्रैक्टिस करवाने वाला हूं इसी टाइप के question की। नेक्स्ट question मैं बोर्ड पर लिख रहा हूं, सभी को आंसर कमेंट में करने की कोशिश करना है। सिर्फ आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि दूरी अगर निश्चित है तो जो समय का अनुपात है वो चाल का क्या होगा, उल्टा होगा। अब मैं आपको question दे रहा हूं, question मेरा यह है कि एक कोई व्यक्ति है जो ए स्थान से बी तक जाता है, ए से बी जाता है और बी से ए वापस आता है। ए से बी तक जा रहा है तो उसकी चाल कितनी है? 30 किलोमीटर प्रति घंटा। ए से बी की ओर जा रहा है 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, वापस आ रहा है वो किस चाल से? 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आ रहा है। और आपको एक क्या दे रखा है? कुल समय दे रखा है कितना? 40 मिनट। कुल समय आपको दे रखा है 40 मिनट कि आने और जाने में, आने में, जाने में और वापस आने में कुल समय कितना लग रहा है? 40 मिनट का समय लग रहा है। आपसे question क्या पूछा है कि दूरी बताओ, ए और बी के बीच की दूरी क्या होगी, ये question पूछा गया है। मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी दो स्थान है, ए से बी तक जा रहा है, बी से ए तक वापस आ रहा है, ये दूरी निश्चित है या नहीं है? जब वो जाएगा तब भी वही दूरी रहेगी, जब बी से वापस आएगा तो भी दूरी क्या रहेगी? नियत रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, निश्चित रहेगी। तो क्या बताया था आपको मैंने कि जो चाल का अनुपात है, इनकी चाल क्या है? चाल है 30 किलोमीटर और कितनी है? 20 किलोमीटर है। कि जा रहा है ए से बी तक जाने में जा रहा है तो किस चाल से जा रहा है? 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। वापस किस चाल से आ रहा है? 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आ रहा है। अगर मैं इनकी चाल का अनुपात ज्ञात करूं तो कितना आ जाएगा? 10 के पहाड़ से दोनों को काट दिया, क्योंकि दोनों संख्या में 10 का भाग जा रहा है, तो 10 ये 30 और 10 दूनी 20, मतलब चाल का अनुपात कितना आ गया? तीन अनुपात दो आ गया। क्या बताया था कि अगर दूरी निश्चित है, दो स्थानों के बीच दूरी निश्चित है, तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा? चाल का उल्टा हो जाएगा। चाल का उल्टा विलोमानुपात हो जाएगा। तीन अनुपात दो है तो समय का अनुपात कितना हो जाएगा? दो अनुपात तीन हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं, समय का अनुपात हो गया दो अनुपात तीन। अब देखिए यहां पर आपको क्या दे रखा है? कुल समय दे रखा है। क्या दे रखा है? कुल समय दे रखा है। समय का कुल अनुपात कितना होगा? तीन अनुपात दो है, समय का अनुपात है दो अनुपात तीन है, दो अनुपात तीन। समय का कुल कितना हो जाएगा? इन दोनों का कुल अनुपात कितना है? पांच अनुपात है। तो क्या मैं रख सकता हूं क्या कि पांच अनुपात का मान कितना होगा? चालीस मिनट होगा। पांच अनुपात का मान कितना होगा? चालीस मिनट। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक अनुपात का मान कितना होगा तो आप कहोगे सर चालीस में पांच का भाग लगा दें। चालीस में पांच का भाग लगा दिया, कितनी बार चला गया? आठ बार। मतलब एक अनुपात का मान कितना आ गया? आठ मिनट आ गया। अब देखिए एक अनुपात का मान आते आपका खेल खत्म, कि जो चाल जब वो तीस की चाल से जा रहा था, कि तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा था, तो समय कितना लग रहा था? दो अनुपात समय लग रहा था। एक अनुपात का मान आठ है तो दो अनुपात का मान कितना हो जाएगा?
16 मिनट होगा या नहीं होगा? बिल्कुल हो जाएगा। अगर मैं बात करूं जब वो 20 की चाल से जा रहा था तो चाल का अनुपात तो ये है, दो अनुपात है, लेकिन समय का अनुपात कितना है? तीन है। तो तीन अनुपात का एक अनुपात का मान है आठ मिनट, तो तीन अनुपात का मान कितना हो जाएगा? आठ को तीन से गुणा कर दिया, चौबीस मिनट। ये क्या आ गया? ये क्या आया है? जब वो ए से बी की ओर जा रहा है तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो समय कितना लग रहा है? सोलह मिनट का समय लग रहा है। कितने मिनट का? सोलह मिनट का समय लग रहा है। जब वो बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है तो ये चाल का अनुपात है, ये समय का अनुपात, समय तीन अनुपात है और तीन अनुपात का मान कितना है? चौबीस मिनट है। तीन अनुपात का मान चौबीस मिनट, मतलब जब बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है तो कितना समय लगता है? चौबीस मिनट समय लगता है। अब question आपसे क्या पूछा है? दूरी बताओ। क्या पूछा है इस question में? दूरी बताओ। दूरी का फॉर्मूला क्या होता है? चाल गुणा समय होता है। क्या होता है? चाल गुणा समय होता है। अब देखिए बेसिक क्लास में आपको बताया था कि अगर चाल आप किलोमीटर प्रति घंटा में ले रहे हैं तो समय आपको किस में लेना है? घंटे में लेना है। किस में लेना है? घंटे में लेना है। चाल मैंने मान लिया कि दूरी निकाल रहे हैं, ए से बी जा रहा है, किस चाल से? तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है। चाल हो गई तीस किलोमीटर प्रति घंटा में ले रहे हैं तो समय किस में लेना होगा? घंटे में लेना होगा। लेकिन यहां पर किस में दे रखा है? मिनट में दे रखा है। मिनट को घंटे में बदलने के लिए क्या करेंगे? साठ से भाग लगाएंगे। तो टाइम कितना है? सोलह मिनट का समय है। यहां पर अगर मिनट में लिख दिया तो आंसर गलत। किलोमीटर प्रति घंटा में ले रहे हैं तो समय किस में लेना होगा? घंटे में। सोलह मिनट को घंटे में बदलने के लिए साठ से भाग कर देंगे। किसी को कोई दिक्कत? अब देखिए किसके पहाड़े से कट रहा है? तीस के पहाड़े से कट रहा है, तीस दूनी साठ, दो आठे सोलह, आपका आंसर आ गया आठ किलोमीटर। ये आठ किलोमीटर क्या आ गई? ए और बी के बीच दूरी आठ किलोमीटर। अब कुछ भाई कमेंट करने वाले हैं कि सर आपने ये तीस किलोमीटर चाल को लेके ये दूरी क्यों निकाली, इससे नहीं निकाल सकते क्या बीस किलोमीटर? बिल्कुल इससे भी निकाल सकते हैं। चाल का, सॉरी दूरी का फॉर्मूला चाल गुणा समय। चाल हमने ये ले लिया, चाल क्या ले लिया? बीस किलोमीटर प्रति घंटा चाल ले लिया। समय कितना लग रहा है? चौबीस मिनट। यहां चाल किस में ले रहे हैं? किलोमीटर प्रति घंटा में, तो समय भी किस में लेंगे? घंटे में लेना होगा। तो चौबीस मिनट है, चौबीस मिनट को किस में बदल दिया? घंटे में बदलने के लिए साठ से भाग कर दिया। अब काट दिया बीस के पहाड़े से, बीस दिया साठ और तीन के पहाड़े से चौबीस को काट दिया, तीन आठे चौबीस, आठ किलोमीटर आपका आंसर रहेगा। तो ए और बी के बीच दूरी कितनी है? आठ किलोमीटर। अगर आपसे पूछा जाए कि जाने और आने में संपूर्ण यात्रा में कुल दूरी कितनी तय की, तो जाने में भाई साहब ने आठ किलोमीटर, वापस आने में आठ किलोमीटर, कुल दूरी कितनी है? सोलह किलोमीटर आपका आंसर रहेगा। अब देखिए फिर से एक्सप्लेन करता हूं एक बार। सबसे पहले क्या दे रखा है?
कि 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है, वापस आ रहा है 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, कुल समय कितना है? 40 मिनट है। क्या दूरी निश्चित है? दूरी निश्चित है तो चाल का अनुपात समय का अनुपात क्या होगा? चाल का उल्टा होगा। चाल का अनुपात क्या रहेगा? 30 और 20 चाल है, अनुपात कितना आ गया? तीन अनुपात दो आ गया। समय का अनुपात इसका उल्टा दो अनुपात तीन। अब देखिए समय का अनुपात आपके सामने आ गया दो अनुपात तीन, वहां दे रखा है कुल समय, कुल समय कितना है? 40, तो कुल अनुपात कितना है समय का? तीन और दो पांच, पांच अनुपात का मान 40 मिनट, एक अनुपात का मान चालीस बटे पांच आठ मिनट, एक अनुपात का मान आ गया। तो देखिए जब वो 30 की चाल से जा रहा है तो समय दो अनुपात लग रहा है, दो अनुपात का मान 16 मिनट। आपको ये करने की जरूरत नहीं है, 16 मिनट आपका समय आ गया कि जब वो 30 की चाल से जाता है तो 16 मिनट का समय लगता है, तो दूरी कितनी होगी? 30 की चाल से 16 मिनट चला, कितने मिनट? 16 मिनट चला, तो समय कितना लगा? चाल आपने ले ली 30, 16 आपका मिनट में दे रखा है, घंटे में कन्वर्ट कर दिया, 8 किलोमीटर आपका आंसर। जल्दी से इस question का स्क्रीनशॉट ले लें, चलते हैं नेक्स्ट question पर। प्रत्येक question का आपको स्क्रीनशॉट लेना है और थोड़ा सा देखिए आपको संघर्ष करना होगा। अच्छे लेवल के question है, अच्छे लेवल के question करने से पहले आपको बेसिक अच्छे से समझना होगा। अगर बेसिक आपने अच्छे से समझ लिया तो यही question आप 10 सेकंड में कर सकते हैं। कुछ नहीं करना, चाल आपको दे रखी है, चाल का अनुपात निकाल सकते हो, इसका उल्टा समय का अनुपात होगा, वहां कुल समय दे रखा है तो अनुपात कुल ले लो, कुल अनुपात के मान के बराबर रख दो, वहां अगर अंतर दे रखा है तो अंतर रख दो, और वहां एक का दे रखा है तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट question पर। इसी टाइप का नेक्स्ट question बेसिक question समझते हैं, उसके बाद अच्छे लेवल का question करेंगे। नेक्स्ट question बहुत ही शानदार question आपके सामने रहेगा, सभी को आंसर कमेंट करना है। और देखिए जब भी आप मेरी क्लास लेने पहुंचो तो आपके हाथ में पेन और कॉपी होनी चाहिए। प्रत्येक question के लिए आपको कोशिश करना है, अगर आप कोशिश नहीं करेंगे तो आप मैथ नहीं सीख सकते। आप ये चाहते हैं कि जब भी आप Army का Paper देने जाओ तो आपका एक question भी गलत ना हो, तो आपको प्रत्येक टॉपिक को पहली क्लास से लेकर लास्ट क्लास तक देखना होगा और सभी question आपको रिवीजन करने होंगे। अगर आप ये करते हैं तो आपका question गलत नहीं होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट question पर। नेक्स्ट question आपसे बोला गया है, पूरा question नहीं लिख रहा हूं मैं क्योंकि ये आपको बेसिक समझा रहा हूं मैं, कि कोई स्थान है ए से बी, कोई व्यक्ति है ए से बी की ओर जो जाता है, ए से बी की ओर मान सकते हैं कि आपका घर है, ये आपका ग्राउंड है। जब आप जा रहे हैं तो किस चाल से जा रहे हैं? 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाते हैं। ए से बी तक आप जाते हैं किस चाल से? 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। जब आप बी से ए से बी से ए तक वापस आते हैं तो किस चाल से वापस आते हैं? 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आप वापस आते हैं। कुल समय आपको कितना लगा? कुल समय आपको दे रखा है 10 घंटे का। कुल समय आपको दे रखा है 10 घंटे।
आपसे पूछा है कि ए और बी के बीच की दूरी क्या है। आसान सा question है, आप 10 सेकंड में कर सकते हो। 10 सेकंड का आपके पास टाइम है, जल्दी से इस question का आंसर कमेंट में कर दें। कोई व्यक्ति ए से बी की ओर 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और बी से ए तक वापस आता है किस चाल से? 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। चलिए सॉल्यूशन करें इस question का। आसान question है, देखिए आपको देखने में और सुनने में थोड़ा टफ लग रहा है, लेकिन अगर आपने स्टार्ट कर दिया question करना तो बहुत ही आसान है। क्या बताया था मैंने कि जब भी दो स्थानों के बीच दूरी निश्चित हो, मतलब कांस्टेंट हो, नियत हो, तो चाल का अनुपात है, जो चाल का अनुपात है समय का उल्टा होता है, या बोल सकते हो कि जो समय का अनुपात होगा वो चाल का उल्टा होगा। यहां आपको समय दे रखा है, चाल दे रखी है कि देखिए चाल जब ए से बी तक जा रहा है तो चाल क्या है 10 किलोमीटर प्रति घंटा, बी से ए तक वापस आ रहा है तो चाल क्या है 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। संपूर्ण यात्रा में तो कितना समय लगा? 10 घंटे का समय लगा। आपसे पूछा है कि दूरी बताओ ए और बी के बीच की। तो देखिए मैं आपसे पूछता हूं कि इनकी चाल क्या है, तो आप कहोगे सर पहले थी चाल 10 किलोमीटर और फिर हो गई 15 किलोमीटर, मतलब गया था ए से बी तक 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, वापस आया था 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। चाल का अनुपात क्या होगा, दोनों में 5 का भाग जा रहा है तो चाल का अनुपात क्या हो जाएगा, 5 दूनी 10 और 5 दिए 15। अब मैंने आपको क्या बताया कि जो समय का अनुपात होगा वो चाल का उल्टा होगा, विलोमानुपात होगा। तो चाल का अनुपात है दो अनुपात तीन, इसका उल्टा समय का अनुपात होगा। तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, तीन अनुपात दो, दो अनुपात तीन का उल्टा क्या हो गया, तीन अनुपात दो। अब यहां आपको क्या दे रखा है, 10 घंटे समय दे रखा है, कुल समय दे रखा है। तो समय का अनुपात क्या है, तीन अनुपात दो है। समय का कुल अनुपात कितना है, तो आप कहोगे अनुपात सर तीन अनुपात दो, कुल अनुपात, समय का कुल अनुपात तीन और दो पांच। तो पांच अनुपात का मान क्या कर सकते हैं, पांच अनुपात का मान 10 घंटे के बराबर नहीं रख सकता क्या? कोई दिक्कत है क्या किसी को? यहां आपको दे रखा है समय का अनुपात तीन अनुपात दो, वहां आपको दे रखा है कुल समय, तो कुल समय का अनुपात कितना होगा, पांच। पांच अनुपात का मान किसके बराबर रख दिया, 10 घंटे के बराबर। एक अनुपात का मान कितना हो जाएगा, 10 में 5 का भाग ठोक दिया, कितना आ गया, 2 घंटे। एक अनुपात का मान 2 घंटे आ गया। अब आपका काम बन गया कि जब वो 10 की चाल से जाता है तो समय कितना लग रहा है, तीन अनुपात। एक अनुपात का मान 2 घंटे है, एक अनुपात का मान 2 घंटे है, तो तीन अनुपात का मान कितना हो जाएगा, 3 को 2 से गुणा कर दिया, 6 घंटे का टाइम लगा, कोई दिक्कत नहीं। जब वो 15 की चाल से जाता है, 15 की चाल से वापस आता है तो 2 अनुपात समय लगता है। अनुपात कितना है समय का, दो अनुपात समय लगता है। तो एक, एक यूनिट का मान, एक अनुपात का मान दो है, तो दो अनुपात का मान कितना हो जाएगा, चार घंटे हो जाएगा। अब आपका खेल आपके सामने है कि जब वो दस की चाल से जाता है तो छह घंटे का समय लगता है। कितने घंटे का? छह घंटे का समय लगता है। जब वो पंद्रह की चाल से वापस आता है तो चार घंटे का समय लगता है। कितने घंटे का? चार घंटे का समय लगता है। अब आपसे पूछा है दूरी, दूरी का फॉर्मूला क्या होता है? चाल गुणा समय होता है। दूरी का फॉर्मूला क्या होता है? चाल गुणा समय होता है। अब दूरी निकालनी है ए से बी के बीच, तो दूरी ए और बी के बीच दूरी निकालनी है, चाल गुणा समय। चाल अगर मैं ये लेता हूं कि जब वो जा रहा है ए से बी की ओर जा रहा है तो किस चाल से जा रहा है? दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है। समय कितना लग रहा है? छह घंटे का समय लग रहा है। तो चाल दस किलोमीटर प्रति घंटा, अगर किलोमीटर प्रति घंटा में ले रहे हैं तो समय किसमें लेना हो? घंटे में। पहले ही घंटे में दे रखा है, छह से गुणा कर दिया, कितना आ गया? साठ किलोमीटर आपका आंसर आ गया। क्लियर है क्या? छह घंटे का समय लगा, दस की चाल से गया साठ किलोमीटर। अगर इससे निकालना चाहो तो निकाल दो, चाल है पंद्रह, समय लग रहा है चार घंटे का, पंद्रह चौके साठ, वही आपका आंसर रहेगा। जल्दी से इस question का स्क्रीनशॉट ले लें और बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, सेलेक्टिव टाइप है, टाइप नंबर चार। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लें। चलते हैं नेक्स्ट question पर। एक बेसिक question और करते हैं, उसके बाद करने वाले हैं पूरा question बोर्ड पे लिखूंगा कि लैंग्वेज में question कैसे पूछा जाता है, कि इस टाइप के question की भाषा किस तरीके से लिखी होगी। चलिए एक बेसिक question और करते हैं। तीन question आपसे पूछने वाला हूं, बीस सेकंड का आपको टाइम मैं देने वाला हूं। बीस सेकंड में मुझे तीनों question के आंसर चाहिए। बहुत ही शानदार question होगा, अगर आप करने लग गए तो वास्तव में टाइप नंबर चार के question करने में आज आपको मजा आ जाएगा। question बोर्ड पर लिख रहा हूं, question आपको दे रखा है कि एक व्यक्ति, एक व्यक्ति है कोई ए से बी, ए से बी की ओर जाता है, मतलब ए बिंदु से बी बिंदु पर जाता है, किस चाल से जाता है? एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है। बी से ए तक वापस आता है किस चाल से? डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है। वापस आने में समय एक घंटा, वापस आने में question बहुत ही जबरदस्त देर का आपको question क्या बोला गया है, वापस आने में एक घंटा कम समय लगता है, एक घंटा कम समय लगता है, एक घंटा कम समय लगता है। आपसे पहला question पूछा जाएगा कि दूरी बताओ, क्या पूछा गया है? दूरी बताओ। दूसरा question आपसे यह पूछा गया है कि जाने में कितना समय लगा, जाने में कितना समय लगा।
जाने में कितना समय लगा? और तीसरा question आपसे यह पूछा गया है कि आने में कितना समय लगा, आने में कितना समय लगा। बहुत ही शानदार question है, शानदार तरीके से करने वाले हैं। ये मान सकते हो कि ये है हाई लेवल का question और आप इस question को कर सकते हैं कितने सेकंड में, 10 सेकंड में आसानी से कर सकते हैं। देखिए क्या दे रखा है कि ए से बी की ओर जा रहा है किस चाल से, 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। बी से ए तक वापस आ रहा है किस चाल से, 150 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। दोनों स्थानों के बीच दूरी क्या है, निश्चित है, मतलब गया है और वापस आया, दोनों ही कंडीशन में दूरी निश्चित है। तो समय का अनुपात क्या होगा, चाल का उल्टा हो जाएगा, चाल का उल्टा आपका समय का अनुपात आ जाएगा। वहां पर क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, वापस आने में एक घंटा कम समय लगता है, इसका मतलब समय का अंतर, इसका मतलब समय का अनुपात। तो कितने अनुपात के बराबर रखोगे, समय के अनुपात के अंतर के बराबर रखना है। जल्दी से आंसर कर दें, 10 सेकंड का आपके पास टाइम है। इस question का आंसर मुझे कमेंट में चाहिए, बहुत ही शानदार question है। अगर बात करूं तो हाई लेवल का question है और आप खुद देख सकते हैं, अगर करोगे तो इस question को आप 10 सेकंड में कर सकते हो। जल्दी से आंसर कमेंट कर दें, इस question का आंसर क्या रहेगा। 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और वापस आता है किस चाल से, 150 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है। वापस आने में, वापस आने में एक घंटा कम समय लगता है, क्योंकि 150 की स्पीड है भाई, स्पीड कितनी है, 150 की स्पीड है, तो एक घंटा कम समय लग रहा है। चलिए सॉल्यूशन करते हैं कि ए से बी तक जा रहा है, बी से ए तक वापस आ रहा है, क्या दूरी निश्चित है? दूरी निश्चित है तो समय का अनुपात क्या होगा, चाल का उल्टा। चाल का अनुपात कितना होगा, चाल कितनी है, 120 किलोमीटर से जा रहा है, 150 किलोमीटर से वापस आ रहा है। चाल का अनुपात 0 से 0 काट दिया, 3 के पहाड़े से मैंने काट दिया, 3 चौके 12 और 3 पांचे 15। ये किसका अनुपात आ गया, चाल का अनुपात। समय का अनुपात क्या होगा, इसका उल्टा। समय का अनुपात क्या होगा, इसका उल्टा। यह है चार अनुपात पांच, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, पांच अनुपात चार हो जाएगा। अब देखिए वहां क्या दे रखा है, वापस आने में एक घंटा कम समय लगा, मतलब जो पहले लगा था उससे एक कम लगा है। इसका मतलब जो पहले लगा था उसमें से जो बाद में लगा वो माइनस करने पर एक आ रहा है, वापस, वापस एक घंटा कम समय लगता है। तो अनुपात का अंतर, अनुपात का अंतर है एक का, तो एक अनुपात का मान क्या होगा, एक घंटा होगा या नहीं होगा? वहां पर आपको दे रखा है समय का अंतर दे रखा है, तो यहां अनुपात का अंतर क्या होगा? एक होगा। एक अनुपात का मान एक घंटा है तो पांच अनुपात का मान कितना हो जाएगा? पांच घंटे हो जाएगा। तो जाने में कितना समय लगा? पांच घंटे का समय लगा। वापस आने में एक अनुपात का मान एक घंटा, तो चार अनुपात का मान कितना होगा? चार घंटा। अब आप देख सकते हो क्या एक घंटा कम समय लग रहा है? बिल्कुल लग रहा है कि जब वो 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गया है तो कितना समय लगा? पांच घंटे का समय लगा, पांच घंटे का समय लगा। जब वो वापस आया है डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तो समय कितना लगा? चार घंटे का समय लगा। क्लियर है क्या? अब आपसे पूछा है पहला question, दूरी बताओ। दूरी का फॉर्मूला चाल गुणा समय 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, इसका मतलब कि 120 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तय करता है, तो पांच घंटे में कितनी दूरी तय करेगा? चाल गुणा समय, चाल है 120 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल, समय लग रहा है पांच घंटे, 12 को पांच से गुणा कर दिया 60, 600 किलोमीटर आपका आंसर आ गया। पहले question का आंसर आपके सामने है, दूरी कितनी आ जाएगी? 600 किलोमीटर। दूसरा question पूछा है कि जाने में कितना समय लगा? पांच घंटे का, आने में कितने समय लगा? चार घंटे का समय लगा। बहुत ही शानदार question था, शानदार तरीके से मैंने आपको बता दिया। अगर समझ में आया तो सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दें और क्लास खत्म होने के बाद सेशन को शेयर करना है। चलते हैं नेक्स्ट question पर, जल्दी से इस question का स्क्रीनशॉट ले लें। अब करने वाले हैं लैंग्वेज के question कि लैंग्वेज में किस तरीके के ये question आपसे पूछे जाते हैं। चलिए पूरा question अब मैं बोर्ड पर लिखने वाला हूं, सभी को आंसर कमेंट में करना है क्योंकि इस टाइप के question बेसिक मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अब मैं पूरा question आपके सामने बोर्ड पर लिखूंगा, सभी का मुझे आंसर कमेंट में चाहिए। अगर आप कोशिश नहीं करते हैं तो मैथ नहीं सीख सकते। चलिए question बोर्ड पर लिख रहा हूं, पूरा question बिल्कुल अच्छे से लिखूंगा, सभी को आंसर कमेंट में करना है। question आपसे पूछा गया है कि एक व्यक्ति ए से बी तक, एक व्यक्ति ए से बी तक 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है तथा बी से ए तक, तथा बी से ए तक 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से लौटता है, वापस आता है। ठीक है, ए से बी की ओर 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, बी से ए तक वापस आता है किस चाल से? 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है। यदि संपूर्ण यात्रा में, question क्या दे रखा है, यदि संपूर्ण यात्रा में कुल समय 15 घंटे लगा, कुल समय 15 घंटे लगा, कुल समय 15 घंटे लगा। तो ए से बी तक दूरी क्या है? तो ए से बी तक दूरी क्या है? जल्दी से इस question का आंसर कमेंट कर दें। अब मैंने question आपके सामने पूरा कंप्लीट लिख दिया है कि लैंग्वेज question की ऐसे आपसे पूछी जाती है कि एक व्यक्ति ए से बी तक किस चाल से जा रहा है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है। बी से ए तक वापस आ रहा है किस चाल से, 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है। आपको question में दे रखा है कि संपूर्ण यात्रा मतलब ए से बी तक जाने में और बी से ए तक वापस आने में कितना समय लग रहा है, 15 घंटे का समय लग रहा है। आपसे पूछा है कि ए और बी के बीच की दूरी क्या है। 10 सेकंड में आप कर सकते हो। आपको पता है कि दोनों ए से बी और बी से ए दोनों ही कंडीशन में दूरी निश्चित है, तो समय का अनुपात क्या होगा, चाल का उल्टा हो जाएगा। चाल का अनुपात आप निकाल सकते हो, समय का अनुपात इसका उल्टा हो जाएगा चाल का। समय का अनुपात आ गया, वहां कुल समय दे रखा है 15 घंटे, तो समय के कुल अनुपात के बराबर रख देना, एक अनुपात का मान आ जाएगा। उसके बाद आप दूरी आसानी से निकाल सकते हैं। 10 सेकंड का टाइम है, जल्दी से इस question का आंसर कमेंट कर दें। बहुत ही शानदार सा question आपके सामने है, जल्दी से कमेंट में आंसर कर दें। चलिए सॉल्यूशन करते हैं। बहुत ही शानदार question, 10 सेकंड में आप कर सकते हैं। मोस्टली इस question का आंसर कमेंट भी कर रहे हैं कि एक व्यक्ति ए से बी तक, मैंने मान लिया कि कोई व्यक्ति है वो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी, किस चाल से जा रहा है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। वापस आ रहा है किस चाल से, बी से ए तक वापस आता है, किस चाल से आता है, 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है। कुल समय कितना लग रहा है, 15 घंटे का समय लग रहा है। कुल समय कितना है, 15 घंटे। अब देखिए दोनों ही कंडीशन में जब ए से बी तक जाता है और बी से ए तक वापस आता है, तो दोनों ही कंडीशन में क्या दूरी नियत है क्या, कांस्टेंट है क्या, निश्चित है क्या? बिल्कुल है। तो चाल का अनुपात, चाल का अनुपात क्या है, 60 और 40 इसकी चाल है, तो कितना अनुपात हो जाएगा, 20 तीस 60 और 20 दूनी 40। चाल का अनुपात है तीन अनुपात दो, तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, चाल के अनुपात का उल्टा। चाल का अनुपात है तीन अनुपात दो, समय का अनुपात कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन हो जाएगा। क्लियर है सभी को? अब वहां क्या दे रखा है, 15 घंटे कुल समय दे रखा है, तो समय का कुल अनुपात कितना होगा, 5 होगा। 3 और 2 5, तो 5 अनुपात का मान कितना होगा, पंद्रह घंटे होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक अनुपात का मान कितना होगा तो आप कहोगे सर पंद्रह में पांच का भाग लगा दें। पंद्रह में पांच का भाग लगा दिया, कितना आ गया? तीन घंटे। एक अनुपात का मान तीन घंटे है। अब देखिए जब वो साठ की स्पीड से चलता है तो समय दो अनुपात लगता है। एक अनुपात का मान तीन घंटे तो दो अनुपात का मान कितना हो जाएगा? छह घंटे हो जाएगा। जब वो चालीस की स्पीड से वापस आता है तो तीन अनुपात समय लग रहा है, एक अनुपात का मान तीन, तो तीन अनुपात का मान कितना हो जाएगा? तीन को तीन से गुणा कर दिया, नौ घंटे का समय लगा। आप जोड़कर देख सकते हैं नौ और छह पंद्रह, क्या पंद्रह घंटे ही है क्या? बिल्कुल है। कि साठ की स्पीड से जब वो जाता है ए से बी की ओर तो समय कितना लग रहा है? छह घंटे का समय लग रहा है। आपसे पूछा है कि दूरी बताओ, तो दूरी का फॉर्मूला चाल गुणा समय, चाल है साठ किलोमीटर प्रति घंटा की, समय लग रहा है छह घंटे का, साठ को छह से गुणा कर दिया, कितना आ जाएगा? तीन सौ साठ किलोमीटर आपका आंसर आ जाएगा। अगर आप नीचे वाले से मतलब बी से ए तक आया चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, समय लग रहा है नौ घंटे का, तो आप चालीस को नौ से गुणा कर देंगे तो भी आपका आंसर कितना आएगा? तीन सौ साठ किलोमीटर। सभी को क्लियर है क्या? अगर सेशन में मजा आ रहा है और अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो फटाफट सेशन को लाइक कर दें, और जैसे ही क्लास खत्म होता है तो सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। चलिए एक question और करते हैं, इसी टाइप का एक question, शानदार सा question आपके सामने रखूंगा, सभी को आंसर कमेंट में करना है। शानदार question होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट question. Question को अच्छे से आपको पढ़ना है, question में आपको घुमा रखा है, सिर्फ लैंग्वेज को अच्छे से पढ़ना है कि question में क्या दे रखा है, क्या आपसे पूछा गया है। question आपसे पूछा गया कि रमन अपने घर के पास के, चारों ऑप्शन आपके सामने रखने वाला हूं इस question के। रमन अपने घर के पास, घर के पास के शहर, पास के शहर में कार द्वारा पचास किलोमीटर प्रति घंटा, पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है। कि कोई व्यक्ति है, जैसे आप अपने को मान लें कि रमन, आप अपने घर से नजदीक वाले शहर पर जा रहे हैं, किस चाल से? पचास किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आप जा रहे हैं तथा पैंतालीस किलोमीटर, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस आया, गति से वापस आया। वापस आने में यदि उसे एक घंटा अधिक लगा, वापस आने में यदि उसे एक घंटा कम समय लगा, एक घंटा अधिक, यदि वापस आने में, यदि वापस आने में एक घंटा, एक घंटा अधिक समय लगा, एक घंटा अधिक समय लगा, तो रमन के घर से उस शहर की दूरी कितनी है? तो रमन के घर से उस शहर की दूरी कितनी है? चारों ऑप्शन मैं आपके सामने रखूंगा, दूरी कितनी है। ऑप्शन ए में आपको दे रखा था 450 किलोमीटर, ऑप्शन बी में आपको दे रखा था 225 किलोमीटर, ऑप्शन सी में आपको दे रखा था 900 किलोमीटर और ऑप्शन डी में आपको दे रखा था 500 किलोमीटर। ये question टेक्निकल के Paper में श्योर पूछा जा सकता है। मान सकते हैं कि जीडी और ट्रेडमैन के Paper में नहीं पूछा जाएगा, 10% पूछने के भी चांस हैं। आप ये मत सोचना कि नहीं पूछा जाएगा। आपके Paper में 15 question में से 2 question अच्छे लेवल के, 2 से 4 question अच्छे लेवल के आते हैं। किसी को नहीं पता होता कि किस टॉपिक से वो अच्छे लेवल के question पूछे जाएंगे, इसलिए आप भी तैयारी रखें, कंटिन्यू तैयार रहें। आपके Paper में भी पूछा जा सकता है कि रमन अपने घर के पास के शहर में कार द्वारा 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है तथा 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस आया। यदि वापस आने में, यदि वापस आने में, वापस आने में यदि एक घंटा अधिक समय लगा हो तो रमन के घर से उस शहर की दूरी कितनी होगी? आप अपने खुद को मान लें कि आप अपने घर से नजदीक के शहर में गए किस चाल से, 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गए, वापस आए किस चाल से, 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। आपको देखिए जब वापस आए 45 की चाल से तो एक घंटे का समय अधिक लगा है। अब आपसे किसी ने पूछा है कि आपके अपने घर से उस शहर के बीच की दूरी कितनी है। शानदार question है, चलिए सॉल्यूशन करते हैं। इस question का आंसर क्या रहेगा, 10 सेकंड में इस question का आंसर कर सकते हैं। देखिए कोई भी दो स्थान है, मान लिया कि ये आपका घर है और ये आपका क्या है, नजदीक का कोई शहर है। आप किस चाल से गए, 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गए, वापस किस चाल से आए, 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आए। दूरी निश्चित है, दूरी क्या है, निश्चित है, तो चाल का अनुपात क्या है, चाल का अनुपात हो जाएगा किसका भाग दें, 5 का भाग देंगे तो 10 बार और 9 बार। 10 अनुपात 9 क्या होगा, चाल का अनुपात होगा कि चाल है 50, गया 50 से, आया 45 से, दोनों में 5 का भाग जा रहा है, 10 बार चला गया और 9 बार चला गया। अब समय का अनुपात क्या होगा, इस चाल के अनुपात का उल्टा होगा, मतलब नौ अनुपात दस। अब देखिए एक घंटा अधिक समय लग रहा है, मतलब अनुपात का अंतर पहले नौ अनुपात अब दस अनुपात, अंतर एक अनुपात का किसके बराबर, एक घंटा अधिक लगा कि दस में से एक माइनस, सॉरी दस में से नौ माइनस कर दिया, एक बच गया, मतलब एक अनुपात का अंतर एक घंटे के बराबर होगा। क्लियर है? तो नौ अनुपात का मान कितना हो जाएगा, नौ घंटा हो जाएगा, और दस अनुपात का मान कितना हो जाएगा, दस घंटे का हो जाएगा। जब वो गया है कि पचास की स्पीड से गया तो कितना समय लगा, नौ घंटे का समय लगा। कितना समय लगा, नौ घंटे का समय। पैंतालीस की स्पीड से आया तो दस घंटे का समय लगा। आपसे क्या पूछा है, दूरी बताओ, चाल गुणा समय, चाल क्या पचास की, समय नौ घंटे लगा, पचास को नौ से गुणा कर दें, नौ पांचे पैंतालीस, मतलब आपका आंसर क्या आ गया, चार सौ पचास किलोमीटर। आप इससे निकालना चाहो तो इससे निकाल दो, पैंतालीस को दस से, मतलब पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दस घंटे का समय लगा, दस से गुणा कर दिया चार सौ पचास। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर होगा। तो आज के टाइप के question आपको समझ में आए नहीं आए, जल्दी से कमेंट करके बता दें, क्योंकि आपका कमेंट मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है नेक्स्ट सेशन में आने के लिए। तो सभी कमेंट करके बता दें कि आज का सेशन कैसा लगा, क्या आपको वाकई में समझ में आया, सेशन में मजा आया या नहीं आया, जल्दी से कमेंट करके बता दें। और अगर सेशन अच्छा लगा तो सभी भाइयों से निवेदन करता हूं यार सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि आपके शेयर करने से ये सेशन, ये क्लास उस भाई तक पहुंच सकती है जिसे वास्तव में army ki tyari करने के लिए एक अच्छे प्लेटफॉर्म की जरूरत है, जो ऐसी क्लास किसी कोचिंग में जाकर नहीं पढ़ सकता, इतने पैसे नहीं होते हैं। सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे यार किसी गरीब भाई की हेल्प हो सके, वो भी अच्छे से पढ़ सके। उम्मीद करता हूं आज का सेशन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। ज्यादा से ज्यादा इस सेशन को शेयर करेंगे। और एक इंफॉर्मेशन आपके लिए कि अगर आप army bharti से संबंधित नोटिफिकेशन और नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो आज ही टेलीग्राम पर सर्च करें Jagu Bhaiji defence academy, आपको ग्रुप मिल जाएगा, उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप व्हाट्सएप पर ज्वाइन होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर है seven three double zero, seven three double zero, one double three, one double zero, ये व्हाट्सएप नंबर है, आप मैसेज कर सकते हैं, जब भी टाइम मिलेगा जरूर आपके मैसेज का रिप्लाई आपको मिलेगा। तो आज का सेशन कैसा लगा कमेंट जरूर करेंगे। और देखिए सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें भाई, इस सेशन में जितने ज्यादा हो सके, जितने ज्यादा हो सके उतने लाइव लेकर आओ। सेम आपके जिस जैसे मैथ की क्लास चल रही है सेम साइंस की क्लास स्टार्ट कर दूंगा। उम्मीद करता हूं आज सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक जोश और जुनून के साथ। जय हिंद, जय भारत।